हमारा भ्रमांड रहस्समई बस्तूओं और घटनाओं से भरा हुआ है जो आज तक मुनिश्यों को आश्चर चकित कर रही है वेग्यानिक भी हमारे भ्रमांड के कुछ प्रश्णों पर अपने सिर्ख रोच रहे हैं यह कोई पहली नहीं है कि अंत्रिक्ष रहस्सों से भरा हुआ है हमारी सभ्यता मुश्किल से ही अपने ग्रह के चंद्रमा तक पहुँच पाई है और अन्ने ग्रहों पर भेजे गए अंत्रिक्ष यानों में से एक ही हमारे सोलर सिस्टम को पार कर पाया है लगबग हर चीज जिससे हम गहरे अंत्रिक्ष के बारे में जानते हैं वहां अंत्रिक्ष से गिरने वाली वस्तूओं और टेलिस्कोप से मिले द्रिश्यों पर ही आधारित है ब्रह्मांड में अविश्वस्नी रूप से एक अजीब सी जगा है जो ग्रहों और वस्तूओं को अपनी और आकर्शित कर रही है दुरुभागे से यहां हमारी गैलेक्सी के दूसरी तरफ है जिस कारण हम इसे क्लिरली देख नहीं सकते यही कारण है कि वैग्यानिक इस बात को उजागर करने की कोशिश कर रहे हैं कि गैलेक्सीज को कौन आकर्शित कर रहा है हमारी गैलेक्सी और अन्य नजदी की गैलेक्सीज अंतिरश के एक स्पेसिटिक खीची चली जा रही है यहाँ अनुमान लगाया गया है कि यह 150 मिलियन परकार्श वर्ष दूर है और इसे ग्रेट अट्रैक्टर का नाम दिया गया है यहाँ गैस और डस्ट से घिरा हुआ है जिस वजह से इसे स्पश लूप से नहीं देखा जा सकता हम जानते हैं कि हमारी गैलेक्सी और अन्य नजदी की गैलेक्सी इस ग्रेट अट्रैक्टर की तरफ बढ़ रही है जिसका मतलब है कि कुछ तो है जो इस प्रतिक्रिया का कारण बन रहा है और बहुत विशालकाय है या ये घटना बहुत अजीब और रहस्यमई है भले ही हम भविश्यवानी करें कि कुछ तो है जो हमारी आकाश गंगा को अपनी और खीश रहा है ऐसा लगता है कि वहां इससे भी बड़ा कुछ है क्योंकि यहां तक कि दग्रेट अट्रेक्टर भी किसी चीज की और आकरशित हो रहा है जिसे शेपली सुपकलस्टर का नाम दिया गया है वास्तव में हम अनुमान लगा सकते हैं कि दग्रेट अट्रेक्टर शायद सिर्फ एक चीज नहीं बलकि हमारे ब्रहमांड का केंद्र बिंदू हो सकता है स्वभाविक रूप से आप में से कुछ लोग यह निशकर्श निकाल सकते हैं कि किसी पॉइंट पर हमारा ग्रह दग्रेट अट्रेक्टर द्वारा नश्ट कर दिया जाएगा हालांकि यह विश्वास्त नहीं किया जा सकता है कि ऐसा कुछ हो सकता है क्योंकि डाक एनर्जी और उसके अग्यात प्रभाव हमारी गैलक्सी को नश्ट होने से रोकते हैं तो इसके मनहुस नाम के बावजूद डाक एनर्जी इतनी भी खतरनाक नहीं है हमारे सुरे की सतह का तापमान लगभग 10,000 डिग्री फेरेनहाइट है लेकिन इसका वातावर्ण जो कोरोना के नाम से जाना जाता है सुरे की सतह की तुलना में लाखो डिग्री फेरेनहाइट है इस बात से सोलर फिजिसिस्ट अब तक परिशान है लेकिन रिसर्च ने सुरे के वीजिबल सर्फेस के नीचे की एनर्जी सुरे के मैगनेटिक फिल्ड में चल रही प्रकडियाओं की और इशारा किया है वर्दमान में वास्तविक वीवरण यहाँ है कि कोरोना में तापमान सुरे की सतह से इतना अधिक क्यों है अभी भी एक रहस्य है Is Earth the only planet with life? Observable Universe व्यास में 93 अरब प्रकाश वर्ष विशाल है और अर्बो गेलेक्सीस से भरा हुआ है जो अर्बो सितारों और ग्रहों से बनी हुई है तो केवल धरती पर ही जीवन का एक मातर सबूत क्यों है जबकि पूरे बर्मांड में जीवन के अन्य रूपों को आम होना चाहिए Fermi Paradox के अनुसार हमारी प्रिथवी पहले से ही extraterrestrial aliens द्वारा विजिट की जा चुकी है यद्यपी इस बात का कोई सबूत नहीं है और ना ही Observable Universe में aliens के कोई संकेत मिले है सवाल यह है कि क्या प्रिथवी एक मात्र ऐसा ग्रह है जहां जीवन संभव है अंतरक्ष में होने वाले सबसे बड़े विसफोट सूपर नोवा है यह तब होता है जब एक विशाल सितारे का इंधन समाप्त होने लगता है और अपने जीवन को एक विशाल विसफोर्ट में समाप्त करता है ये शानदार विसफोर्ट इतने उज्जवल होते हैं कि इनकी चमक पूरी गैलक्सी में समा जाए हालां कि विस्तार से रिसर्च हो चुकी है कि सूपर नोवा कैसे काम करते हैं परंतु सितारों के विसफोर्ट के बारे में अभी भी रहस्य हैं वेग्यानिक इंतार के विसफोर्टो के मेकानिजम को समझने के इच्चुक हैं कि सूपर नोवा बनने से पहले एक सितारे के अंदर क्या होता है अंत्रिक्ष में ब्लैक होल तब बनता है जब एक बहुत बड़े सितारे का विनाश होता है ब्लैक होल की मुख्य विशेषताओं में से एक इसके गुर्टवाकर्षन खिचाव की जवर्दस्ट शक्ती है इसका खिचाव इतना मजबूत है कि कुछ भी इससे बच नहीं सकता यहां तक की प्रकाश भी नहीं जदी कोई सितारा ब्लैक होल के करीब आता है तो वह ब्लैक होल में अवशूशित हो जाएगा और फिर कभी नहीं दिखेगा ब्लैक होल के आस्तित्व को पहली बार अठारविश यताबदी के अंत में सुझाया गया था हालांकि 1967 तक अमेरिकन फिजिसिस्ट जॉन वीलर ने इस कॉलैप्स मास को ब्लैक होल के रूप में उल्लेखित किया था दिल्चस्प रूप से हम एक ब्लैक होल को नहीं देख सकते एक ब्लैक होल की उपस्तिती का पता केवल इसके आसपास की वस्तूं पर पढ़ने वाले प्रभाव से लगाया जा सकता है क्योंकि यह उन्हें आकरशित करता है कहने की जरूरत नहीं है कि हम नहीं जानते हैं कि क्या होता है जब ब्लैक होल सितारे को अवशोशित करता है हमें पक्का यकिन नहीं है कि वह सितारा ब्रहमांड में कहीं दिखाई देता है या पूरी तरह से नश्ठ हो जाता है हम केवल यहां जानते हैं कि black hole कई बस्तों को अवशोशित करने के बाद आकार में बहुत बड़ा हो सकता है वास्तव में एक supermassive black hole हमारी galaxy के केंदर में स्थित है यह बात निश्चित है कि black hole को खोजना और उसका अध्धन करना बहुत मुश्किल है क्योंकि ब्लैक होल ग्रहों और सितारों की तरह अब्जेक्ट नहीं है दो हजार पंद्रा में हमें केरेस नमक छोटे ग्रह से नई तस्वीरें मिली ये आश्चरे जनक तस्वीरें डॉन स्पेसक्राफ्ट द्वारा ली गई थी जो मंगल और भ्रहस्पति ग्रह के बीच एस्टरोइड बेल्ट पर भेजा गया था इस एतिहासिक उपलब्धी के परणाम सुरूप कैरेस पर अंतरक्ष्यान की लेंडिंग होई जिससे हमें इस छोटे से ग्रह की दो रहस्मई विशेशताओं के बारे में पता चला इस ग्रह पर रहस्मी ब्राइट स्पोर्ट्स और एक पिरामिट आकार की संरशना है कुछ वैग्यानिकों ने इसे दे एलिन पिरामिट कहा है वास्ता में प्रिथ्वी से इसे अहुना मॉंस कहा जाता है जब डौन स्पेसक्राफ्ट ने बहुत कम उचाय से इस छोटे से ग्रह का चक्कर लगाया तो इस संरशना का सटीक आकार उजागर हुआ यह संरशना पिरामिट की तरह लग रही थी अहुना मॉंस चिकने खड़ी दिवानों के साथ एक गुम्बद की तरह परतीत होता है मेगयनिकों का कहना है कि अहुना मॉंस चार मिल उचा है यह संरशना अभी भी एक बड़ा रहस्य है अहुना मॉंस के नॉर्थ वेस्ट में लगभग 400 मिल दूर रहस्यमे उच्जवल रोशनी के साथ ओकेटर क्रेटर है मेगयनिक बताते हैं कि यह रहस्यमे उच्जवल रोशनी एक परकार के मैगनिश्यम सलफेट के कारण होती है प्रिथी पर भी एक अलग परकार का मैगनिश्यम सलफेट पाया जा सकता है जिसे इपसोम सॉल्ट कहते हैं यूएफो लॉजिस्ट की इस पर एक बहुत अलग राय है उनका दावा है कि ओकेटर क्रेटर अनवचारिक संरशनाओं से भरा हुआ है जो प्राकरतिक संरशनाओं के अलावा और भी कुछ है कई यूएफो लॉजिस्ट कह रहे हैं कि इन उजवल और चमकदार धब्बों के बगल में कई इमारतों को देखा जा सकता है परन्तु सच क्या है इस बात की परभा किये बिना कोई भी शोत करता इन रहस्यमें संरशनाओं और उजवल धब्बों को समझाने में सक्षम नहीं है डार्क मैटर डार्क मैटर एक रहस्यमें इनिवीजिबल मास है जो कोई परकाश उच्छित नहीं करता यह ब्रमान्द का लगभग 27 परतिशत भाग है इसके आस्तित्व का कोई परतेक्ष सबूत नहीं है हालांकि वैग्यानिकों ने रेगुलर मैटर पर इसके गुर्टवकर्षन खिचाव के आधार पर इसकी उपस्थिती का अनुमान लगाया है कई वैग्यानिकों का मानना है कि डार्क मैटर मैसिव पार्टिकल्स के विक इंट्रेक्षन का समावेश है जो एक प्रोटोन की तुनला में 100 गुना अधिक भारी हो सकते हैं लेकिन डार्क मैटर बैरियोनिक मैटर से इंट्रेक्ट नहीं करता जिसे डिटेक्ट करने के लिए हमारे इंस्ट्रूमेंट्स डिजैन किये गए हैं हाला कि डार्क मैटर को 60 साल पहले थियोराइजड किया गया था वैग्यानिक इस बात पर निश्चित हैं कि डार्क मैटर क्या नहीं है बजाए इसके कि डार्क मैटर क्या है डाक मैटर की तरह ही वेग्यानिक इस बात पर निश्चित हैं कि डाक एनरजी क्या नहीं है बजाए इसके कि डाक एनरजी क्या है हाना कि वेग्यानिकों को पता है कि डाक एनरजी ब्रमांड का लगभग 68 प्रतिशत भाग है और यहाँ ब्रमांड की गैलेक्सिस के तेजी से विस्तार दर के कारण हो सकता है डाक एनरजी की प्रापर्टी आफ स्पेस से लेकर डैनेमिक फ्ल्यूट तक कई संभावनाएं हैं यह जो भी फोर्स है यह अभी तक पता नहीं चला है कि डाक एनरजी है क्या आप इन रहस्यों के बारे में क्या सोचते हैं यह कमेंट बॉक्स में मुझे जरूर बताएगा इसी के साथ गुडबार